चलिए फिर मैं आपको आज बता ही देता हूं कि क्या है ये सारी चीजें। तो आ गया हूं मैं सिस्टम पे, सारी चीजें रेडी हैं। देखिए सबसे पहली बात समझिए कि दुनिया में जितनी भी कंपनीज रही हैं ना भाई साहब, चाहे वो टाटा हो, है ना, चाहे वो रिलायंस क्यों ना हो, दुनिया के मतलब इंडिया की सबसे बड़ी लाइक पायनियर कंपनीज में से एक है, राइट। ये सब इन सब के पास अगर टाटा पे देखेंगे तो मेरे ख्याल से एक लाख करोड़ से ज्यादा का डेट है, रिलायंस पे तीन लाख करोड़ से ज्यादा का डेट है। मतलब डेट लेना खराब होता तो ये सब कंपनियां जो नंबर वन कंपनीज है डेट लेती, लोन लेके ही अपने बिजनेस बढ़ाती हैं, बिजनेस में लगाती हैं। तो वही चीज सिखाऊंगा कि how to become a rich by taking loan. सबसे पहला जो मेन चीज होती है वो क्या है, हैव अ सॉलिड प्लान। आपके पास एक प्लान होना चाहिए कि जब आप लोन लेने जा रहे हो तो किस लिए लोन ले रहे हैं, किस वजह से लोन ले रहे हैं, क्या जरिया है लोन लेने का। तो पहला जरिया देखो, मैं आपको बिजनेस आइडियाज भी आपको सारे शेयर करूंगा इन सेशन में। तो पहला मैं कहता हूं कि भैया क्या प्लान होना चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए टाइप्स ऑफ बिजनेस करना है आपको, आपको एग्रीकल्चर का बिजनेस करना है, क्योंकि जब आप एग्रीकल्चर बिजनेस कर रहे हैं मतलब यह है कि सर एग्रीकल्चर में मुझे बहुत सारे इक्विपमेंट चाहिए, ट्रैक्टर चाहिए होता है, फार्म खरीदनी है, बहुत सारी चीजें हैं जिसकी वजह से आप लोन लेते हैं, है ना। मैन पावर है, आपको लाइक बिजनेस को ऑपरेशन करने के लिए छह सात महीना लगता है रेवेन्यू आने में, उस चीज के लिए क्या लोन लेना चाहते हैं। एक सॉलिड प्लान होना चाहिए। क्या आप रिटेल स्टोर ओपन करना चाहते हैं, जैसे ग्रोसरी स्टोर, क्लोथ का स्टोर, या फिर मान लीजिए इलेक्ट्रिक का स्टोर आपको ओपन करना है, या कोई आपको बेकरी शॉप ओपन करनी है, किसी भी रिलेटेड टेलर का शॉप करना है, कोई बुटीक ओपन करना है, ये सारी चीजें अगर आपको इसमें लगता है इसका एक सॉलिड प्रूफ प्लान होना चाहिए, है ना, रेवेन्यू प्लान होना चाहिए कि भैया मैं इतने दिन में बिजनेस करूंगा, इतना पैसा आता है। देखो सिंपल बात समझो भाई साहब, याद है आपको उदय कोटक कौन थे, कोटक के मालिक, है ना। इन्होंने क्या किया, एक ना एग्जांपल देना चाहता हूं बीच में रोक के, जो उदय कोटक थे ना, है ना, उदय कोटक हमारे, उन्होंने 1985 में कोटक का शुरुआत करी। शुरुआत कैसे हुई, उनका कुछ अपना बिलिंग का बिजनेस था, ट्रेजरी वाला बिल से रिलेटेड, बट उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा जितनी भी बैंक्स हैं इनका प्रोसेस बहुत ही स्लो है, है ना, प्रोसेस स्लो है, डिपॉजिट्स में भी, लोन टेकिंग में भी, देने में भी। तो उन्होंने क्या कहा लोगों से कि भाई साहब आप हमें दीजिए डिपॉजिट, हमें दीजिए डिपॉजिट, मैं आपको बारह प्रतिशत पैसा दूंगा। मतलब जहां लोगों को सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट उस टाइम मिल रहा था बैंक से, इन्होंने कहा मैं आपको बारह परसेंट दूंगा, और बारह परसेंट से लेके जो इनके कस्टमर्स थे बिजनेस में उनको ये सोलह परसेंट पे देते थे। सीधी सी बात है, कितने परसेंट का मुनाफा हो गया, चार प्रतिशत का। तो इनको एक सॉलिड बिजनेस समझ आ गया कि भैया बारह परसेंट पे लोगों को पैसा लूंगा और सोलह पे दूंगा, चार परसेंट का मेरा मुनाफा। तो यही बिजनेस आइडिया है कि आपको ना रिस्क एंड रिवॉर्ड पता होने चाहिए। तो मैं कहता हूं रिटेल स्टोर खोलो तो पता होना चाहिए। वहीं पे अगर आपको food and web like beverage में जाना है, आपको कोई कैफे ओपन करना है, राइट, किसी की फ्रेंचाइजी लेनी है, तो आपको पहले हमेशा रेवेन्यू का, रिस्क रिवॉर्ड का, प्रॉफिट्स का, इन चीजों का एक तालमेल बनाना पड़ेगा।
कि आप जो लोन ले रहे हो कितने परसेंट पे ले रहे हो। ये सब मैं आपको अभी आने वाले जस्ट कुछ ही टॉपिक के बाद बताऊंगा, बट मैं आपको एक सॉलिड प्लान बता रहा हूं कि क्या आप ये बिजनेस कर सकते हो। वहीं पे अगला एक आता है मैन्युफैक्चरिंग। क्या आपको टेक्सटाइल का करना है, हैंडलूम से रिलेटेड करना है, कुछ इस टाइप का स्मॉल स्केल पे मैन्युफैक्चरिंग करनी है, तो उसके लिए रॉ मटेरियल क्या चाहिए, इन सब के लिए लोन लेना पड़ेगा आपको, राइट। तो उसके लिए आप एक सॉलिड प्लान बनाइए। वहीं पे अगर आपको IT software और इन चीजों पे, यहां तक कि मैं बोलूंगा आजकल लोग यूट्यूब चैनल है ना, यूट्यूब चैनल रिलेटेड बहुत सारे जिनको समझ आ चुका है इसमें पैसा है, वो टीम हायरिंग करते हैं, राइट, टीम हायरिंग करते हैं, ऑफिसेज लेना शुरू करते हैं। तो यहाँ भी आपको एक स्मॉल कैपिटल चाहिए होता है, जैसे अगर आपको बिजनेस बनाना है फॉर एग्जांपल तो, तो उसके लिए कुछ करना है। अगर आपको सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जाना है तो उसके लिए पैसा चाहिए। अगर आपको कोई हेल्थ केयर में काम करना है फॉर एग्जाम्पल कि भैया आपको कोई क्लिनिक ओपन करना है, है ना, या, या आपको लाइक अगर आपने डी फार्मा करा हुआ है, आपको एक मेडिकल शॉप ओपन करनी है, तो उस रिलेटेड आप काम कर सकते हो। Education and training centre, coaching centre आपको ओपन करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको लगता है सर मैं ना फाइनेंस सीख चुका हूं, तो फाइनेंस में मैं ना एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सिखाना चाहता हूं लोगों को कि पर्सनल फाइनेंस की ट्रेनिंग मैं ऑफलाइन सिखाना चाहता हूं। सर मैं लोगों को डिजिटल मार्केटिंग सिखाना चाहता हूं, सर मैं लोगों को परफॉर्मेंस मार्केटिंग ऑफलाइन सिखाना चाहता हूं। तो ऑब्वियस सी बात है इंस्टीट्यूट लेंगे, उसका एक फिक्स्ड कॉस्ट जाएगा जाएगा भैया रेंटेड है, बहुत सारी चीजें, टीचर फैकल्टी रखेंगे आप, है ना। फिर फ्रेंचाइजी बिजनेस लेना चाहते हैं, ट्रांसपोर्ट का बिजनेस करना चाहते हैं। मेरा कहने का सिंपल मतलब है आपके पास एक सॉलिड प्लान होना चाहिए अगर आप लोन ले रहे हैं तो। अब जब ये चीज आपको समझ आ गई कि हाँ सर इस तरीके से लोन लेंगे, तो जो दूसरा मेरा पॉइंट है वो क्या है, दूसरा मेरा पॉइंट है चूज अ राइट लोन, कि आपके पास एक राइट लोन होना चाहिए। कई बार ना हम कहीं से भी लोन मिला, लाला से मिल गया, दोस्त से मिल गया, फ्रेंड से मिल गया, हम उठा लेते हैं, परसेंटेज कोई सा भी हो, यहां तक कि लोग महीने का आठ परसेंट नौ परसेंट पे उठा लेते हैं। लेकिन सबसे पहले अगर आप ये समझ लेंगे राइट लोन कौन सा है मेरे लिए, तो दिक्कत नहीं आएगी। तो उसके लिए मैंने कुछ लोन को कैटेगराइज करा हुआ है आपके सामने, जिससे आप समझ पाएंगे। देखिए एक होता है पर्सनल लोन, सबसे ज्यादा महंगा पड़ता है, मतलब पर्सनल लोन का जो आज के रेट में रेट है वो मेरे ख्याल से बारह से तेरह परसेंट है, राइट। तो अगर आपका सिविल ठीक है तो, क्योंकि ये मैरिजेस आपके पर्सनल चीज़ों के लिए आता है, मतलब इसमें आप कोई फंक्शन वगैरह कर रहे हैं, लोन चाहिए तो पर्सनल लोन ले सकते हैं, राइट। वहीं पे एक होम लोन है, तो ऑब्वियस सी बात है घर खरीदने के लिए होम तो बिजनेस में नहीं है, तो इस बार मैं फिलहाल कार देता हूँ। अगर आपको कार लोन लेना है तो वही एक आध परसेंट ऊपर समझ लीजिए उस पर है। वहीं पे एजुकेशन लोन भी मिल जाता है, जो बच्चे एजुकेशन के लिए करते हैं काट देते हैं। ये रहा आपका बिजनेस लोन, राइट। ये बिजनेस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि टाइप्स ऑफ लोन क्या उन कौन से हैं। यहाँ पे आप बिजनेस रिलेटेड लोन ले सकते हैं, कैसे लेना है सारी डिटेल अगर कोई लिंक है तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसे भी जाके प्लीज एक बार चेक कर लेना। उसके बाद अगला है गोल्ड लोन। कई लोग ना गोल्ड घर पे रखा होता है, हम थोड़े से इंडियन है, हम ना सोफिस्टिकेटेड है कि भैया ये मेरी शादी का गहना है, मैं नहीं।
कई बार लोग बैंक में रख के उससे लोन ले लेते हैं, राइट, मॉर्गेजेस देके, और उससे अपना बिजनेस बढ़ाते हैं। बहुत से लोग करते हैं, लेकिन ज़्यादातर इंडिया में लोग मजबूरी में ये काम करते हैं। अगर आप रियल में थोड़ा सा बिजनेस प्लान के तहत करेंगे तो आप गोल्ड लोन वगैरह पे काम कर सकते हैं। उसके बाद एग्रीकल्चर लोन, अगर आपका बिजनेस ही एग्रीकल्चर रिलेटेड है तो इस पर आप लेंगे, गवर्नमेंट भी सपोर्ट करती है एग्रीकल्चर लोन पे, आपको पता होना चाहिए, जिसमें आप लैंड के लिए ले सकते हैं, इक्विपमेंट्स के लिए ले सकते हैं, या फिर रिलेटेड टू एग्रीकल्चर फार्मिंग के रिलेटेड जो आपका चीज़ें चाहिए उसके लिए आप लाइक एग्रीकल्चर लोन ले सकते हैं। लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी, आपकी कोई प्रॉपर्टी है उसके अगेंस्ट भी लोन मिलता है, उसका ये नाम है। अगला है pay day loan. Pay day loan क्या होता है, अगर आपका बिजनेस चल रहा है, इन बिटवीन अगर आपको कुछ लाइक क्रेडिटर्स जो आपके हैं उनको पैसा देना है, है ना, तो उसके लिए पे डे लोन हो सकता है, डे टू डे एक्टिविटी को सॉर्ट आउट करते हैं। उसके बाद है अगला है कंज्यूमर ड्यूरेबल गुड्स, वो चीजें जो हम डे मर्रा में यूज करते हैं, refrigerator, washing machine, TV, fridge, mobile phone, उसके लिए भी जो लोन मिलता है वो सारा ये कुछ है। उसके बाद ओवरड्राफ्ट है, फिलहाल इसको नहीं समझते, बिजनेस में है। जैसे मेरा हमारी कंपनी का करंट अकाउंट है, राइट, तो करंट अकाउंट में मेरे पास बैलेंस है दस लाख रुपए, राइट, ये दस लाख में मैंने किसी को चेक पास कर दिया बारह लाख का, ठीक है जी, तो क्या होगा, क्लियर हो जाएगा। बैंक में दो लाख का मेरा ओवरड्राफ्ट हो गया, नेगेटिव में बैलेंस, जैसे पैसा डालूंगा वो वो सॉर्टेड हो जाएगा। अगला है क्रेडिट कार्ड, तो बहुत से अलग अलग क्रेडिट कार्ड्स हैं, डिपेंड्स ऑन यू। मेरे पास भी दो है, मेरे सिविल स्कोर में आपने देखा होगा, तो दो मेरे पास भी क्रेडिट कार्ड है। खैर एक की लिमिट ही तीन लाख से ऊपर है, लेकिन बहुत अच्छी बात है। मेरा एक वन ऑफ अ फ्रेंड था, उसने कहा सर इसे ना मैंने इमरजेंसी फंड के लिए रखा हुआ है। मैंने कैसे, उन्होंने कहा देखो सर मेरे पास छः कार्ड है, हर कार्ड की मेरे को ना मैक्सिमम लिमिट वन लाख रुपीज़ है, यानी कि मेरे पास छः लाख रुपए तो हैं, ये मेरे खुद के नहीं है, ये लोन है, लेकिन ये कभी भी ले सकता हूं, राइट। तो ये मैंने तब रखा हुआ है कि इन इन केस जब मुझे जीवन में बहुत प्रॉब्लम आ जाए, हॉस्पिटलाइज हो जाऊं, इमरजेंसी फंड के लिए मेरे पास है, लेकिन इसके लिए मैं सेविंग से जमा कर रहा हूं अलग से, लेकिन ये मेरा क्रेडिट कार्ड है। तो लोग क्रेडिट कार्ड से इस तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब अगर आप क्रेडिट कार्ड रखना चाहते हैं तो बहुत से लोग क्रेडिट कार्ड को, जैसे यूएस में लोग खर्चे करते हैं और पैसा डालते हैं, इंडिया में भी लोग वही कल्चर फॉलो करते हैं, जो कि एक गलत है। मैं क्रेडिट कार्ड बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए मेरा जो स्कोर है वो एक्सेलेंट है, लेकिन आप भी इस तरीके से क्रेडिट कार्ड लेके और सारा कुछ कर सकते हैं। कोई लिंक है तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल भी दूंगा। उसके बाद गवर्नमेंट से सब्सिडरी लोन मिलता है बहुत सारी चीज़ों में, अलग अलग बिजनेसेस में, तो उसके रिगार्डिंग भी आप देख सकते हैं। और लोग पैसा बनाते हैं भाई, ये रियलिटी बता रहा हूं मैं आपको। तो ये दो चीजें आपने मेजर देख ली। पहला देख लिया कि एक सॉलिड प्लान होना चाहिए, प्लान के बाद सर एक हमारे पास बिजनेस लोन होना चाहिए, चॉइस ऑफ कि कौन सा हम राइट लोन चूज करें। उसके बाद अगला है इन्वेस्टमेंट। जब आप लोन चूज कर लेंगे तो बिजनेस में पैसा लगाएंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगला है डेप्ट मैनेजमेंट। देखिए पैसा मान लीजिए आपने बैंक से उठा लिया दस लाख रुपए, अब दस लाख आपने उठा लिया और आप पैसा लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, आपको रिस्क एंड रिवॉर्ड पता ही नहीं है, तो वो पैसा एक टाइम पे सारा लग जाएगा, पैसा आपके पास होगा नहीं, आ, आप जो है वो अपने बिजनेस को रन नहीं कर पाएंगे और वो शट डाउन हो जाएगा। सो मेक श्योर जो आप डेप्ट मैनेजमेंट इसे कहते हैं कि आप जितना पैसा है उसको मैनेज करिए कि कितने टाइम तक चलेगा, जिसे रन रेट कहते हैं, बिजनेस का रन रेट। मतलब हमारे पास अगर पाँच करोड़ है तो मेरा बिजनेस कब तक चलेगा। आजकल के स्टार्टअप इस चीज़ को बड़ा मैनेज करते हैं और वो समझते हैं। उसके बाद लीगल एंड टैक्सेशन, जब आप ऐसे पैसे गवर्नमेंट से लेंगे तो उस पर कितना टैक्स लगेगा, लीगैलिटीज़ क्या हैं, इन सब चीज़ों पर हमेशा ध्यान रखिए जिससे आप आगे चल के कोई प्रॉब्लम ना हो। और इमरजेंसी फंड, जो मैंने बार बार आपसे कहा कि आप, मेरा दोस्त का वो क्रेडिट कार्ड इमरजेंसी फंड था। दोस्त ये वीडियो मैं इसलिए बार बार बना रहा हूँ फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए, क्योंकि मैंने बहुत से लोगों को महीने की सैलरी, उनकी महीने की सैलरी पचास हज़ार रुपये है, लेकिन मैंने उनको डूबते देखा है। मैंने उनको देखा है कि वो हर महीना इसमें से बीस हज़ार तीस हज़ार रुपये सिर्फ इंटरेस्ट भर रहे होते हैं, उनको समझ नहीं आता। ई एम आई एक तारीख को सैलरी आई, दस को ख़त्म हो जाती है। तो मैं ये वीडियो बार बार बनाना चाहता हूँ कि ऐसे लोग जो इस तरीके से चीज़ों में फंसे हुए हैं वो कम से कम ये सब वीडियो देख के अपने लाइफस्टाइल को ठीक करना शुरू करें और अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को ठीक करें। आपको पता है पर्सनल फाइनेंस का मतलब ये नहीं है कि जब जिस दिन आपके पास करोड़ों रुपए हो जाएंगे उस दिन आप ये सब मैनेज करेंगे। अगर आपके पास बीस हज़ार रुपये हैं तो किस तरीके से आप अपने बीस हज़ार को अलॉट करेंगे हर चीज़ों में, चाहे वो इमरजेंसी फंड हो, आपका इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, आपकी कोई लग्जरी चीज़ों पे खर्चा होना चाहिए, आपकी नेसेसिटी चीज़ों पे एक्सपेंस होना चाहिए। तो आप यही टाइम है सीखने का, एंड I hope इस वीडियो से आपको समझ आया होगा। तो डेफिनेटली मैंने आपको सिखाया कि किस तरीके से आप लोन लेके सही तरीके से रिस्क रिवॉर्ड मैनेजमेंट में बिजनेस कर सकते हैं। कैसा लगा ये वीडियो भाई कमेंट करके जरूर बताओ और उन सभी लोगों को भेजिए, उन पेरेंट्स को, उन ब्रदर को, उन सिस्टर्स को जिनको आपको लगता है कि इस वीडियो को देखने की जरूरत है। हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि उनको शेयर करिए और उनसे बोलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।